फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए दिवाली की दो ऐसी barfi की रेसिपीज़ लेकर आई हूँ जो इंस्टेंट बनने वाली है। और ये वाली दोनों barfi बनाने के लिए ना तो आपको कोई मावा की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही चाशनी की और ना ही इसमें आपको कोई गैस जलाने की ज़रूरत पड़ेगी। हाँ, दोनों ही बर्फ़ियाँ खाने में बहुत टेस्टी बनती है, बनाना इनको बहुत आसान है। तो I hope आपको आज की ये रेसिपीज़ जो हैं अच्छी लगेंगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इस barfi को बनाने के लिए हमने एक पैकेट ले लिया भुने हुए चने का। हाँ, बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएंगे। और आपने ध्यान रखना जो भी चने इसके लिए लेने हैं ना उसका छिलका उतरा होना चाहिए। तो इन चनों को है जो हमने एक बार अच्छी तरह से मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेना है। तो ये देखिए हमारा जो पाउडर है इसका वो बिल्कुल रेडी है। अब हम एक दूसरा बर्तन ले लेंगे और उसमें इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं तीन से चार चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा, इसको अच्छा फ्लेवर दे देगा। और तीन से चार चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ मिल्क पाउडर, दो चुटकी मैंने इसमें डाला है हरी इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए। और आधी कटोरी हम इसमें डाल रहे हैं बूरा, आप चाहें तो इसकी जगह पे पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। और मीठा आप इसमें थोड़ा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा डाला है इसमें ऑरेंज रेड फूड कलर, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो फूड कलर इसमें डाल सकते हैं, नहीं तो इसको बिना कलर के भी बना सकते हैं। तो अभी हम इन सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। इसके बाद ये मैंने लिए दो से तीन चम्मच दूध की मलाई। हाँ, जैसे हम दूध को उबाल कर फ्रिज में रख देते हैं उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है ना, वो हम इसमें डाल रहे हैं। हाँ, मलाई डालने से इसका जो टेक्सचर है और टेस्ट है ना वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मलाई आपके पास हो तो इसको ज़रूर ऐड कीजिएगा। मलाई मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे दूध। ये हमने ठंडा दूध लिया है और आधी कटोरी मैंने इसके लिए दूध लिया है। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसमें गर्म दूध हमने नहीं डालना और जो दूध डालना ना वो थोड़ा थोड़ा करके डालना है। दूध हम इसमें सिर्फ उतना डालेंगे जिससे अच्छी तरह से बाइंड हो जाए। तो अभी मैं बाकी बचा हुआ दूध भी इस पर डाल रही हूँ और इसे हम आ, में हमारा ना जो टोटल दूध है वो आधी कटोरी दूध इसमें लग गया था। तो अभी ये देखिए हम इसको ऐसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और आपने ये जो मिक्सचर इसका बनाना है ना डो, ये हार्ड नहीं होना चाहिए, इसको थोड़ा सॉफ्ट रखना है। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद हमने कोई भी थाली या ट्रे ले लेनी है barfi जमाने के लिए और उसको आपने घी या ऑयल से ग्रीस कर लेना है। जो barfi वाला मिक्सचर है ना वो इसमें अच्छी तरह से सेट कर देंगे। अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ सिल्वर वर्क, ये भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसके ऊपर बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स लग, भी लगा सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा इसके ऊपर सिल्वर वर्क लगा दिया है। इसके बाद हमने इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। तो अभी ये देखिए एक घंटे के करीब हो चुका है और ये barfi हमारी बिल्कुल सेट हो गई है। अब हम इसमें कट के निशान लगा लेंगे। तो जैसे भी पीसेस आपने कट करने हैं ना, वैसे ही छोटे या बड़े, वैसे ही आप इसमें जो कट के निशान लगा लीजिए। मैं इसके इस तरह से पीसेस जो है कट कर रही हूँ और एक मैं आपको निकाल कर दिखा देती हूँ।
ये देखिए, बहुत ही अच्छी barfi है जो ये बन चुकी है। ये देखिए, इसी तरह से हम बाकी सारे पीसीज हैं वो भी निकाल लेंगे और देखकर ही आपको पता चल रहा होगा बहुत ही स्मूथ सा इसका एक टेक्सचर आया, बहुत ही सॉफ्ट ये वाली barfi है जो बनकर तैयार होती है। आ, ये वाली जो barfi हम बनाने वाले हैं ना, इसको आप केवल एक से दो चम्मच घी में बनाकर तैयार कर लोगे। ना तो इसमें कोई मावा पड़ने वाला है, ना ही कोई चाशनी का झंझट है। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले लेनी है भुनी हुई चना दाल। जो चने की दाल आती है ना, जिसको चटनी वगैरह में भी यूज़ किया जाता है, वो वाली आपने पहले तो रोस्टेड चना दाल ले लेनी है। उसके बाद उसको मिक्सर ग्राइंडर में अच्छी तरह से पीस लेना है। तो 250 ग्राम हमने चने की दाल ली थी, उसको अच्छी तरह से जो मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, भुनी हुई चना दाल हमने इसके लिए लेनी है। और इस भुनी हुई चना दाल को पीसने के बाद आपने एक बार छलनी से अच्छी तरह से छान लेना है। आ, इसके बाद हम इसमें डालेंगे देसी घी। तो घी हम इसमें सिर्फ एक से दो चम्मच, ये वाले जो छोटे चम्मच आते हैं ना, ये यूज़ करेंगे। अब आप घी देख लीजिए, इस तरह का आपने लेना ना तो उसको पूरी तरह से मेल्टेड होना चाहिए और ना ही वो पूरी तरह से जमा होना चाहिए। तो अगर फ्रिज में रखा हुआ घी है ना, तो उसको थोड़ी देर के लिए बाहर रख दीजिएगा। और जब वो इस तरह से हल्का सा मेल्ट होने लग जाए ना, हाथों से हम छुएँ, तो वो वाला घी आपने इसको यूज़ करना और इसको अच्छी तरह से मिला देना। इससे ना जो मिठाई का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है इस तरह का घी जब हम यूज़ करते हैं। तो ये देखिए, हमने इसको अच्छी तरह से मिला दिया है। अब हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा। तो नारियल का बुरादा भी हम इसमें है जो एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच मिल्क पाउडर। किसी भी ब्रांड का आप मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। और मिल्क पाउडर है जो इसको वो बिल्कुल एक ना मावा वाला फ्लेवर दे देगा। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो जो दूध के ऊपर मलाई आती है ना, आप दो चम्मच इसमें मलाई यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद ये हमने जो आधी कटोरी से थोड़ी सी ज़्यादा और एक कटोरी से कम लिए देसी खांड, ये इसमें मिला देंगे, जिसको बूरा या तगार भी बोला जाता है। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया हरी इलायची का पाउडर। और इसी के साथ हमने ये लिए थोड़े से बादाम और काजू थे, इनको पीस लिया मिक्सर ग्राइंडर में। ड्राई फ्रूट्स का पाउडर हम इसमें तीन चम्मच डालेंगे। हाँ, ये भी इसको मिठाई को जो बहुत अच्छा फ्लेवर दे देगा और इन सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। अगर आपके पास देसी खांड या बूरा नहीं है ना, तो आप इसकी जगह पे नॉर्मली जो चीनी घर में यूज़ करते हैं उसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर वो भी इसमें डाल सकते हैं और मीठा इसमें थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद हमने लेना है एक ग्लास ठंडा दूध। फ्रिज में रखा हुआ ये दूध है, गर्म दूध आपने इसके लिए यूज़ नहीं करना। और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें दूध डालते जाएंगे और इसको अच्छी तरह से हाथों से इस तरह से देखिए मसल मसल के आपने मिलाते जाना है। अभी हम थोड़ा सा दूध इसमें और डाल देंगे। एक ग्लास से थोड़ा कम है ये वाला जो दूध हमने लिया था ना, तो दूध आपको जितना भी लगे, अगर लगे मिक्सचर सूखा थोड़ा सा ज़्यादा भी इसमें डाल सकते हैं। तो अभी हमने ये देखिए जितना दूध डाला है उसी में हम इसको अच्छी तरह से ऐसे गूंद लेंगे। जैसे आटे को गूंदते हैं ना, आपने उसी तरह से इसको अच्छी तरह से मिलाना है।
तो ये देखिए हमारा जो barfi वाला मिक्सचर है वो इस तरह से बन गया और ये देखिए हाथों से हम छूकर देख रहे हैं, अच्छी तरह से बाइंडिंग भी हो रही है और बहुत ही सॉफ्ट है ये। तो इसको भी हम एक साइड पे रख देते हैं। इसके बाद हम जो जिसमें हमने barfi जमानी है वो वाली ट्रे ले लेंगे। आप थाली या प्लेट जिसमें भी चाहे barfi जमा सकते हैं और इसको घी या ऑयल से इस तरह से ग्रीस कर देंगे। और barfi वाला मिक्सचर हम इसमें ऐसे फैलाकर अच्छी तरह से सेट कर देंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़े से डालेंगे बारीक कटे हुए पिस्ता और इसको भी ऐसे चम्मच से थोड़ा सा दबा देंगे। और इसको फ्रिज में हमने जो रख दिया था आधा घंटा के लिए सेट होने के लिए। तो ये देखिए आधे घंटे के करीब हो चुका है। अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो ये देखिए एक पीस निकाल कर दिखा देती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली ये वाली जो barfi बनकर तैयार होती है। तो इसी तरह से हम बाकी सारे पीस हैं वो भी निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही दानेदार barfi ये वाली जो बनकर तैयार हो जाती है।
तो जल्दी ही हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।